अनुकापूर साब बौजूद है अनुकापूर साब बहुत से लमें आपके भी होंगे बिलकुल उसी तरह से जैसे की श्री देवी ने हम सब के लिए हम जो उनके फैंस हैं जो रहेंगे ताउम्र रहेंगे वैसी कई लमें उन्होंने आपको बतौर को स्टार भी दिये होंग अनुकापूर साब वैसे जगापूर सेयुक्समार अरब अमीरात में जो साथ कास्ट्रेशन आपको बहुत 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 सब को क्या आ धाहिए जिनमें उनका जाना हुआ और ये मौनिंग 25 फरवरी की बहुत ही शौकिंग न्यूज लेके आई है पूरी फिल्म इंडस्ट्री शौक्ड है और शोक में है हम सब जी वाकई अनुसाब मैं मैं उस सीन को नहीं भूल पाता हूँ मिस्टर इंडिया का आपके साथ आप उनके संपादक बने थे और बार बार गलत फोन आता था और जो आपकी और शौक्डेवी जी की जो केमिस्टरी थी मेरे खाल से कितने अभिनेता इतने खुशकिसमत रहे होंगे जिनके इस तरह के लम्हें आन स्क्रीन शौक्डेवी के साथ है और उन एतिहासिक लम्हों में आप उनके साथ है एक सीन में जी वो जो कैरेक्टर आप बोल रहे हैं जब मैं परफॉर्म करता था वो बहुत बड़ी स्टार हो चुकी थी और हमारे इंट्रिव्यू में उनके पती बोनी कपूर ने कहा था कि जब वो मिलने गए थे तो मम्मी जी ने कहा था नौ रुपया नौ रुपया लेंगे की और बोनी भाई इतने प्रभावित थे स्रीदेवी से कि उन्होंने का 11 रुपय दूँगा मैं आपको तो बहुत बड़ी एक्टरस थी वो काम करना चाहते थे और स्टार थी और हीरोईन के सामने जब एक कैरेक्टर आइटिस्ट काम करता है तो वैसे भी भारत में हीरो हीरोईन तो जादा बड़े मानी जाते हैं इसमें कोई शक नहीं है परंतु जब मैं परफॉर्म करता था तो उन्होंने एक बार जरूर पूछा था कि आप इतने इसीली सब कर लेते हैं तो मैंने का कुछ नहीं इसी नहीं होता है परन्तु मेरी भाषा है, मेरी मात्र भाषा है हिंदी और सयोग से मैं उसी भाषा के अंदर परफॉर्म कर रहा हूँ तो आसानी है, अगर मुझे तेलगू में या तबिल में करने को दिया जाएगा तो मेरी भी वही हालत होगी जो आपकी हालत हो रही है बिल्कुल सही कह रहे हैं आप अनुकपूर साहब, श्वी देवी की यही तो खास्यत थी अनुकपूर साहब कि उन्होंने एक ऐसी भाषा को अडॉप्ट किया ऐसी भाषा की वो सुपरस्टार हो गई जो वो बोल नहीं पाती थी उनकी आवाज को लेके उनकी आलोशना होती थी मगर ये तमाम चीजें फिर आखिरकार उनकी ताकत बन गई अनुकपूर साहब जी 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 बिल्कुल अगरी करता हूँ भिसार जी और चालबास तक आते आते वो पूरी पारंगत हो गई थी एक दम अभी आप लोग जो टीवी पे एक दो सीन शॉट्स दिखा रहे हैं सेग्मेंट वो वही हैं जब वो विलन्स की पिटाई करती हैं और बार-बार मेरे क्लोज अप्स और मेरे मिड शॉट्स आ रहे हैं चालबास फिल्म के तब तक आते आते वो काफी अच्छी हो गई थी हिंदी के अंदर और अभी मुझे दो तीन महीने पहले एरपोर्ट के लाउंज में मिली मैंने उनको देखा वो बैंगलोर एक फैशन शो में जा रही थी कितनी सुन्दर दिख रही थी कहीं कोई आभास नहीं था कि उनको उनकी कोई व्याधी होगी कोई मतलब इस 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 लड़की को कोई कोई बीमारी हो सकती है अपने सहत के लिए अपने खाने पीने को लेकर इ स्रीदेवी जी जी परसनल लाइफ में बहुत रिजर्व थी वो और उस टाइम की जो हीरोइन थी मैं उस टाइम की हीरोइन मतलब उनको यह नहीं कहना चाहता उस टाइम शब्द बोलते ही आपको लगे का के सुरैया जी और वो नहीं नहीं हमा माली नहीं स्रेका यह लोग स मेरे कहने पर मैंने जबरदस्ती आर के स्टूडियो में शूटिंग चल रही थी हमारी तो मैंने शेकर कपूर जी बोली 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 मैंने का कि मैं यह कहने जलेबी नहीं खाएंगी मैंने का मैं खेला देता हूं शेकर कपूर ने का जलेबी नहीं खाती है वो तो मैंने का म पाच-पंद साल की हो जाती ही वो, और हम सब इंतजार कर रहे हैं, हम सब जानना चाते हैं, मुझे लगता है मैं अकेला नहीं हूँ, पूरी फिल्म इंडिस्ट्री है, संभवता, पूरा देश जानना चाता है कि ये अचानक ये तरास्दी कैसे गट गई है, और क्यों गट ग पर्टिकिलर थी और भृदय गती रुख जाना वाकी कल्पना नहीं कर सकते और अनुकपूर आप ये भी मानेंगे असी के दशक में जो व्यक्ति बड़ा हो रहा हो या युवा हो उस दोरान श्रीदेवी आपकी रुमानियत का हिस्सा थी आपकी बच्पन का हिस्सा थी ये उ अगरी करता हूं उस टाइम पर भी जो लोग टीन्स में थे या किशोर अवस्था में थे डेफिनिटली सिर्देवी उनके लिए उनकी हीरोईन थी और हम भारतियों का मनोरंजन का मुख्य माध्यम तो सिनेमा रहा ही है इसलिए सिनेमा के लोगों को हमने बड़ा मान दिया ह है सम्मान दिया है पूजा है उनके मंदिर बनाए है यह हमारी सोच है सिनेमा वालों को हम बहुत मान देते हैं तो जाहर है कि सिर्देवी को इतनी बड़ी हीरोईन को जब खो दिया है तो पूरा देश शोक में डूबा हुआ है जो भी दर्शक देख रहे हैं कि उनकी बेट अपने माबाप का नाम रोशन करें इसी तरह से हम एक्चली सिर्देवी को श्रधान चली दे सकेंगे बिलकुल बहुत सही बहुत खुबसूरत बात कहिया अपने अनु कपूर साब और जैसे कुछ देर पहले मैंने आप लोगों को बताया था देखें कितना बड़ा करूर मजाक है नियती का कि जब अरजन कपूर की फिल्म रिलीज होने वाली थी श्रधादे माई 2012 में उससे सिर्फ दो मैने पहले बौनी कपूर की पहली बीवी मोना कपूर चल बसी थी और अब जहनवी की फिल्म रिलीज होने वाली कुछ मैने पहले श्रीदेवी चल बसी है पाकि कुछ चीजों के बारे में हम कल्पना भी नहीं कर सकते हैं हम सोच भी नहीं सकते हैं कि आखिर क्यूं होता है ये सिर्फ 54 साल की तो थी सिर्फ 54 साल की